सब्सक्राइब किजिए वाइरल टेक इंडिया चैनल को एंड बेल आइकन को प्रेस किजिए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमुश्कर दोस्तों मेरा नामे समय में आप देखने है वाइरल टेक इंडिया दोस्ता मैंसे बहुत साइ लोग ऐसे होते है जो कि True Color का यूज़ करते है तो दोस्ता ऐसे में True Color अगर आप यूज़ करते हो तो सबसे पहले कुछ ची से जड़ूरी है जानना True Color के बारे में तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ True Color के बिशह में True Color actual में है क्या True Color कैसे काम करते है True Color में क्या आपका डेटा सेफ होता है अगर आपका डेटा सेफ नहीं होता है तो आपको क्या करने चाहिए यह सारे बिशह में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात किया जाए true color actual में है क्या तो दोस्तों true color एक ऐसा application से जिसमें हमें कोई भी अगर unknown number से call आता है तो नमबर अगर किसी का phone में saved है अगर वो बंदर true color use करता है तो हमें उसका नाम दिख जाता है और हमें इसका notification मिल जाता है तो बाट दोस्तों इस लगता है कि बहुत अच्छा चीज़ा है पर एक काम कैसा करता है और इसमें क्या हमारे data secure होता है main point इस पर आता है तो दोस्तों काम एक करता है crowdsourcing के उपर crowdsourcing एक्च्वर में होता क्या है आपके phone में true color installed है मेडा phone में installed है ऐसे पूरा दुनिया भड़ में बहुत सरे लोग millions of people जो है जो की use करता है true color को तो यह लोग क्या करता है अपना phone में जैसे ही आप किसी के number save करते हो आपके phone से सबसे पहले access लिया जाता है आपका contacts information का आपका phone से access लिया जाता है आपका cell recordings का आपका phone से access लिया जाता है का call details का या हैने call list का जाए्ट साथ साथ में microphone का video recording का जाता है तो दोस्तों क्या करते हैं इस तरह का crowdsourcing application जैसे आप true color install कर लिया तो आपका phone में अगर 500 contacts से 500 contacts को fix कर लिया ऐसे पूरा दुनिया घर से database को fix किया जाता है यानि अलग-अलग numbers को fix किया जाता है उसके बाद जब number unknown person को show किया जाता है अगर माल लीजिए 10 times 9 एक number आपका phone में saved है जिस नाम पे लिखा हुआ है XYG और यह चीज true color justify करेगा कि आपका जो number XYG से saved किया हुआ है वो number same number maximum people किस नाम से saved किया हुआ है तो उसी नाम को आगे display किया जाता है जब भी आपके सामने कोई call आता है तो उसी particular number जो maximum नाम से saved है वो आपको दिखाय जाता है तो इसको कहाँ जाता है crowd sourcing यानि आपका ही data आपका ही phone से आपका access लेकर आपका data लिया है और वो चीज आगे किसी person को दिखाय जा रहे कि हाँ यह person का नाम है तो दोस्तों इसमें आप बात आता है true color आपको इस सारे चीज़ा दिखा रहे है तो true color का income कहाँ पर है तो दोस्तों इनका जो सबसे पहले जो income आता है कभी भी आपके पास कोई number लिखा होता है उसके नीचे एक advertisement आता है बट इस सारे चीज़े company करती है कोई भी बड़े company है या जिनके पास budget ज़्यादा है यह true color से सिधा contact करता है आप उनसे बोलिए true color से contact किज़े उनका mail ID पर mail किज़े उनको बोलिए मुझे ऐसे persons का number चाहिए मुझे देली से person का number चाहिए जो की cap services से included है या तो जो कि अलाग अलाग कभी भी आप true color में number देखेंगे तो हम आप आपको नीचे नाम दिख जागा banking से related है mortgage and lending से related है किस particular section में यानि किस sector में वो person job करता है कहाँ पर वो person earning है कहाँ पर वो salary है self employed है सारे data एकठा कर लेता है true color क्योंकि true color आपका screen का भी access लेता है तो ऐसा में दोस्तों आप अपने facebook ओपन करते हो आप अपने linkedin ओपन करते हो तो ऐसा में आपका screen decoding से सारे informations एक एक informations आपके बारे में collect कर लिया जाता है और जो true color का और एक main important part होता है true color आपका microphone यानि आपका mic का access कर लेता है दोस्तों mic का access लेने का मतलब यह है कि आपका recording भी हो सकते है आपका voice का भी recording कर सकते है ऐसा application इससे क्या होता है दोस्तों अगर आपका कोई भी voice का recording कर लिया जाए तो आप किस तरह का mentality है आप क्या सोचते हो आप किस काम पर interested हो आप कैसे काम करते हो आप किस तरह का political views पर राखते हो यह सारे informations true color आपके बारे में collect कर लेता है इस तरह का details के द्वारा एंड यह सारे data आपको आगे बेच दिया जाता है अगर requirement परता है क्यूंकि आप देखेंगे आपको किसी जगा पर आपका number नहीं दिया हुआ है आपका number चेंज हो चुका है बड़ उसी particular company आपसे contact कर लेता है कभी अपने चीज़ा सोच के देखा है क्यूंकि ऐसे data filter करता है company आप, banking services ऐसे data लेता है कि इस particular location में सपोस मली जब कनाट प्लेस देली में रहता है तो ऐसे data निकालवाता है कि कनाट प्लेस डेली में कितना person आपका नमागर है सपोस आरून तो आपका detail ऐसे निकालवाया जाएगा कि आरून नाम का कितना person इस particular location में रहता है और जिनमें से कितना person इस industry में जुरे हुए यानि आपका company का profile के साथ जुरे हुए तो इससे बहुती easily filtered हो जाता है और आपका number भी निकालना बहुती easy हो जाता है तो दोस्ते ये सारे चीज़े थोड़ा सब्धन रहिए और मैं आप लोगों से recommendation नहीं दूँगा कि अगर आप true color का use करते हो तो अभी क्या भी true color application अपना phone से uninstall कर दिए अब आपका मन में सवाल आ सकते है कि true color तो अच्छा है कई बार unknown numbers का जानकरी हमें मिल जाता है spam report करने का options आता है तो दोस्तों अगर आपको unknown numbers का जानकरी चाहिए आप जाहिए true color का desktop version में वहाँ पे आप एक fake email ID बनाईडी बनाईए बढ़ आप अपने required information चेक कर सको यही सबसे best तरीका है तो दोस्तों recommendation नहीं दाएगा मेरे तरफ से कि अगर आप true color इंस्टाल कर रखे आपना phone में तो अभी क्या भी true color को uninstall कर देओ क्योंकि यह चीज़ आपके लिए बिल्कुल safe नहीं होता है फिलाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतने अशारक्ता वीडियो अप लोग का पसंद आए होगा अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करने, share करने ना भूलिए अगर आप लोग को कोई वी सुझाव है तो नीचे comment box में ज़रूर अपने सुझाव लिखिए और अगर अभी तक अपने मेरा चैनल वाइडल टेक इंडिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रीपैर चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और जो बेल का इकन दिख रहे दोस्तों इसको ज़रूर प्रेस करना क्योंकि मैं रोज़ान आप लोग के लिए ऐसे वीडियोस लेके आते रहता हूं धर्न्यमा दोस्तों जैगीन प्रन्य मातरम